देंगे, लेकिन उसके अलावा कुछ नहीं, कुछ नहीं मतलब कुछ नहीं, बिल्कुल भी सिफर, उसके अलावा कुछ नहीं। बाकी सब S C, S T, O B C और माइनॉरिटीज़ का है। उसमें यह कहा था कि 50% से ज़्यादा रिजर्वेशन जो है वो संविधान के खिलाफ होंगी, किसी भी हालत में किसी भी कीमत पे 50% से ज़्यादा रिजर्वेशन नहीं हो सकती। सच्चाई है, वर्ण व्यवस्था ही देश की सच्चाई है। इसके अलावा ना गरीबी, ना सोशली, ना एजुकेशनली कोई चीज़ काम नहीं आएगी।
हो गई। पसमानदा मुसलमानों को लेकर के भी और आवाज़ें तेज़ हो रही हैं और यही आरक्षण की बात की जा रही है, जो दबे कुचले पिछड़े मुसलमान हैं। हालांकि इस्लाम में जो है जात बिरादरी का तो ये कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है, ये सब ख़त्म हो गया। लेकिन
हमारी कम्युनिटी में से भी अगर पहली बात तो मैं यही कहना चाहूँगा कि मुस्लिम समाज में जो भी ऊंच नीच की बात भी करता है वो इस्लाम से खारिज है। ये एक अच्छी बात है, पूरी कम्युनिटी को खड़े होके इसका सपोर्ट करना चाहिए कि हाँ जी रिजर्वेशन दो, अगर तुम कुछ भी मानते हो, अगर इनको सरकार की नज़र में ये ओबीसी बन हैं तो इनको पूरी रिजर्वेशन दी जाए ना, कि जिसकी जितनी संख्या भारी उतनी उसकी हिस्सेदारी, ये सभी ज़मीन से लेके आसमान तक लागू होना चाहिए।
आदाब, नमस्कार, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल ekshaamtv और मैं अब्दुल वाजिद चिश्ती निज़ामी। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट के सीनियर एडवोकेट मेहमूद प्राचा, जो बहुत ख़ास मुद्दे पर बात करने के लिए इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं। सर, सुप्रीम कोर्ट को लेकर के जो बयान आया है S C S O B C को लेकर के, क्या है पूरा मामला और क्या डिमांड थी इसमें, ये बताइए।
देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने एक इंदिरा साहनी की जजमेंट आई थी, उसमें यह कहा था कि 50% से ज़्यादा रिजर्वेशन जो है वो संविधान के खिलाफ होंगी, किसी भी हालत में किसी भी कीमत पे 50% से ज़्यादा रिजर्वेशन नहीं हो सकती। फिर 2019 में ये मनुवादी मानसिकता की जो सरकार थी, इसने ये कहा कि हम जो स्वर्ण जातियां हैं, जिनको वो, वो स्वर्ण कहना पसंद करते हैं या सो कॉल्ड अपर कास्ट कहना पसंद करते हैं, या जो एक्चुअल में अनरिजर्व कैटेगरी की जो कास्ट हैं, वो उनको भी हम रिजर्वेशन देना चाहते हैं और देंगे, लेकिन उसका बहाना बनाया कि वो गरीबी के नाम पे, जो गरीब होंगे उनके लिए देना चाहते हैं। तो दुनिया को धोखा देने के लिए ये बताया कि गरीबों के लिए है, लेकिन वो गरीब सिर्फ उन्हीं को मानते थे जो भारत सर मनुवादी मानसिकता की बीजेपी की सरकार है, एनडीए की सरकार है, जो ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य कम्युनिटी से आएंगे, ठीक है जी, तो बाकी सबको वो गरीब ही नहीं मानते थे। आज सुप्रीम कोर्ट ने उनकी इस सोच पर, भारत सरकार की इस सोच पर मोहर लगा दी।
तो अब क्या हो गया कि ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य के अलावा कोई भी व्यक्ति, भले ही वो कितना भी गरीब हो, उसको गरीब नहीं माना जाएगा। ये इस अदालत के फैसले से आज बात क्लियर हो गई है। और अब एक अच्छी बात यह है कि आज सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर कर दी कि जाति व्यवस्था ही देश की सच्चाई है, वर्ण व्यवस्था ही देश की सच्चाई है। इसके अलावा ना गरीबी, ना सोशली, ना एजुकेशनली कोई चीज़ काम नहीं आएगी। बैकवर्डनेस
बिल्कुल, लोक लोकतांत्रिक देश है और सब यहाँ पर बराबर हैं, यही बात। ये जो मांग उठ रही थी आरक्षण की इस चीज़ को लेकर के कब से चल रही थी?
नहीं, इसके लिए कोई मांग उठाने की तो ज़रूरत ही नहीं है। जब मनुवादी मानसिकता की सरकार खुलेआम, बाकी सारी भी सरकारें जो रही हैं इससे पहले मनुवादी मानसिकता से ग्रह ग्रसित थी, लेकिन जब आरएसएस की डायरेक्ट सरकार आ गई तो उनका तो काम एक ही है ना, सिर्फ ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य के पास ही सारे राज राज जो जो हक होते हैं, अधिकार होते हैं, उनके पास होते हैं। बाकी सब तो शूद्र हैं या अवर्ण हैं, उनका कोई अधिकार नहीं होता। उनकी तो उनका जन्म ही सिर्फ इसलिए होता है कि वो ब्राह्मणों की सेवा कर सकें। ना वो शिक्षा प्राप्त कर सकते हैं, ना वो प्रॉपर्टी रख सकते हैं, ना कोई वो नौकरी कर सकते हैं, ना वो आ, आ, सड़क पे चल सकते हैं, ना कॉमन जगहों से पानी पी सकते हैं। ये व्यवस्था ही तो है मनुवाद, मनुवादी व्यवस्था तो यही है। तो उनका तो पिक्चर क्लियर है, उनके दिमाग में कोई शक और शुबे की गुंजाइश नहीं है। लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट ने भी इस बात पे मोहर लगा दी है कि हाँ, ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य जो होते हैं उनके लिए ही रिजर्वेशन होनी चाहिए और गरीबी भी, गरीब भी वही हो सकते हैं और उन्हीं के लिए रिजर्वेशन होनी चाहिए। अब सीधी सीधी बात है, अब इसमें और क्या कहना बाकी है।
प्राचा साहब, एक चीज़ और है, ये तो दूसरे माशरे की बात हो गई। पसमानदा मुसलमानों को लेकर के भी और आवाज़ें तेज़ हो रही हैं और यही आरक्षण की बात की जा रही है, जो दबे कुचले पिछड़े मुसलमान हैं। हालांकि इस्लाम में जो है जात बिरादरी का तो ये कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है, ये सब ख़त्म हो गया, लेकिन एक सियासत के तौर पर इस मुहिम को जो है चलाया जा रहा है और ये एक लंबी लड़ाई अशराफ, अफजाल, अंजाल इन लोगों से है। जो दबे कुचले मुसलमान हैं उनको पीछे धकेल दिया गया, उनको आगे नहीं बढ़ने दिया गया, वो भी आरक्षण की बात कर रहे हैं। तो क्या इसमें भी कोई कोर्ट एक्शन लेगा या कोई नतीजा हासिल होगा? इसमें क्या कहना चाह रहे हैं आप?
नहीं देखिए, तो वो तो अशराफ और ये जो बातें की जाती हैं, इससे अगर कोई मुस्लिम कम्युनिटी को फ़ायदा पहुंचता है, वो पहुंचता है कि रिजर्वेशन मिलती है ओबीसी कैटेगरी में, एससी कैटेगरी में नहीं मिलती है, ये बात क्लियर रख लें। तो तो जो वो मिलती है उसके लिए सबको इकट्ठा होना चाहिए और इसकी डिमांड करनी चाहिए कि हाँ हमारी कम्युनिटी में से भी अगर, पहली बात तो मैं यही कहना चाहूँगा कि मुस्लिम समाज में जो भी ऊंच नीच की बात भी करता है वो इस्लाम से खारिज है।
जी।
ये तो सीधी सीधी बात है ना, इसमें तो कोई शक और शुबे की गुंजाइश नहीं है। तो एक तो वो करना ही, लेकिन अब जो मौजूदा हालात हैं उसमें से अगर इस बुनियाद पे जो कि इस्लाम के हिसाब से गल, हिसाब से गलत है, इस बुनियाद पे अगर रिजर्वेशन और फ़ायदा मिलता है तो ये एक अच्छी बात है। पूरी कम्युनिटी को खड़े होके इसका सपोर्ट करना चाहिए कि हाँ जी रिजर्वेशन दो, अगर तुम कुछ भी मानते हो, अगर इनको सरकार की नज़र में ये ओबीसी बन हैं तो इनको पूरी रिजर्वेशन दी जाए ना ओबीसी के हिसाब से, और इनके लिए एक्स्ट्रा दी जाए रिजर्वेशन थोड़ी, क्योंकि और अब तो सबसे ज़्यादा अच्छी बात हो गई है कि जिसकी जितनी संख्या भारी उतनी उसकी हिस्सेदारी, ये सभी ज़मीन से लेकर आसमान तक लागू होना चाहिए, देश की सभी जो वसाइल हैं उसके लिए लागू होना चाहिए। और जो अगर ये भी मान लिया जाए कि धर्म के अंदर भी ऐसा भेदभाव होता है तो संख्या के हिसाब से वो भी, उसको भी रिजर्वेशन संख्या के हिसाब से मिलनी चाहिए। इसमें किसी को कोई परेशानी होती है या इसके लिए कोई शिकायत करता है तो वो बेईमान है।
बिल्कुल।
सीधी सीधी मैं तो देखिए साफ लफ्ज़ों में बात करता हूँ, अगर इसी बुनियाद पर रिजर्वेशन मिल रही है मुस्लिम समाज के कुछ लोगों की तो सबको वेलकम करना चाहिए।
बिल्कुल।
नुकसान क्या है? हमारे यहाँ अंदर तो जो मुस्लिम है वो तो आपस में बराबर मानते हैं, लेकिन बराबर होते हुए भी अगर किसी को कुछ फ़ायदा मिल सकता है तो वो क्यों ना लिया जाए सरकार से। तो इसमें कोई अपोजिशन होनी नहीं चाहिए, बल्कि इससे एक चीज़ और फ़ायदा होगा कि भारतीय जनता पार्टी और मोदी साहब की और आरएसएस की एक चीज़ एक्सपोज होगी कि भाई जब तुम इन्हें मानते हो कि अशराफ और अजलास कुछ होता है मुसलमानों में, तो उनको रिजर्वेशन दो, उनको फैसिलिटीज़ दो, उनके लिए अलग से रिजर्वेशन दो। वो रिजर्वेशन उस रिजर्वेशन से अलग होनी चाहिए जो अभी ऑलरेडी रिजर्वेशन 49% है।
देखिए, जिस तरीके से देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने खुद कहा कि बीजेपी को जो है दबे कुचले मुसलमानों को मुख्य धारा से जोड़ने की है, वो पसमानदा मुसलमान जो समाज में पीछे रह गए, जिनका जो है मुख्य धारा में जुड़ना बहुत ज़रूरी है देश की उन्नति के लिए, मोदी जी ने खुद जोड़ने की बात की है। तो इस पर लोग जागरूक भी हो रहे हैं और बहुत सारे लोग इस पे काम भी कर रहे हैं। अलग-अलग बिरादरी के जो लोग हैं वो सब एक जगह हो रहे हैं और इस पे आरक्षण की बात कर रहे हैं। लेकिन अभी जिस तरीके से इस्लाम के अंदर ये ऊंच नीच या दलित मुस्लिम या इस तरीके का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है, वो भी इस चीज़ को मान रहे हैं। उनका भी कहना यही है जो पसमानदा मुसलमान है कि जिसकी जितनी भागीदारी उसकी उतनी हिस्सेदारी। तो महमूद साहब, मैं ये जानना चाह रहा हूँ आपसे आखिरी सवाल कि इस मूवमेंट को जो चलाया जा रहा है, इसको हम कानूनी तौर पर और ताकत देने के लिए क्या कदम उठा सकते हैं?
देखिए, अब तो मैं कह रहा हूँ ना, अब तो 50 परसेंट का जो बैरियर था, जो मनुवादी मानसिकता ने एक बैरियर लगवा रखा था, सुप्रीम कोर्ट के ऊपर भी शायद किसी तरीके का, और अब तो किरण रिजिजू साहब ने भी कह दिया कि सुप्रीम कोर्ट की जजेस की अपॉइंटमेंट में पॉलिटिक्स सबसे ज़्यादा होती है। और उससे पहले चार सुप्रीम कोर्ट के जजेस कह चुके हैं कि जजेस के ऊपर दबाव होता है। खैर, जिस भी वजह से पचास परसेंट की कैप सुप्रीम कोर्ट ने लगाई थी, वो तो अब हट गई। आज सुप्रीम कोर्ट ने खुद ही हटा दी। नौ जजों की बेंच का डिसीज़न जो है ओवर रूल करके पाँच जजों ने कर दिया। हमें तो अच्छा है इसके लिए, क्योंकि अब क्या है, अब सौ परसेंट तक रिजर्वेशन होना चाहिए। जो सो कॉल्ड अपने आप को सवर्ण कहना चाहते हैं, कहते हैं, उनके लिए दस परसेंट कम है, उनके लिए अभी एक डेढ़ परसेंट और एक्स्ट्रा मिलना चाहिए। उनको हम वो देंगे जब अम्बेडकरवादियों की सरकार आएगी। और बाकी जिसकी जितनी संख्या भारी उतनी उसकी हिस्सेदारी, सब लड़ाई झगड़ा ही खत्म है ना अब तो।
बिल्कुल।
जिसकी जितनी संख्या है उसके हिसाब से जो ज़मीन के नीचे वसाइल हैं हमारे मुल्क में और आसमान तक जितने भी वसाइल हैं, सबको बराबर बंटने चाहिए, मिलने चाहिए। ये उनका हक है, ये कानूनी आईनी हक है। बाकी मुस्लिम कम्युनिटी में अगर ऊंच नीच की कोई बात करता है तो वो इस्लाम से खारिज है। मेरा तो ये मानना है, अगर कोई मौलाना बहुत ज़्यादा समझदार अक्लमंद हैं तो वो इसके खिलाफ फतवा दे सकते हैं, मगर इस्लाम की तो बुनियादी बराबरी पर है, लेकिन रिजर्वेशन तो सबका हक है।
बिल्कुल।
अगर कोई, अब जैसे ये दस परसेंट है जो हम कहते हैं साढ़े ग्यारह परसेंट हम लोग देंगे, तो ब्राह्मणों की संख्या अगर तीन परसेंट है तो उनको तीन परसेंट मिलना चाहिए, क्षत्रियों की संख्या अगर चार परसेंट है उसमें तो चार परसेंट मिलना चाहिए, वैश्यों की संख्या अगर दूसरा चार परसेंट या साढ़े चार परसेंट है तो उन्हें साढ़े चार परसेंट मिलना चाहिए, लेकिन पूरी कम्युनिटी को मिलना चाहिए, ये हम मानते हैं। उसके अलावा कुछ नहीं। जैसे अब सवर्णों को दस परसेंट है, हम लोगों की सरकार आएगी तो हम डेढ़ परसेंट या एक परसेंट जो भी बनेगा प्रॉपर गिनती करा के वो और देंगे, लेकिन उसके अलावा कुछ नहीं, कुछ नहीं मतलब कुछ नहीं, बिल्कुल भी सिफर, उसके अलावा कुछ नहीं। बाकी सब S C, S T, O B C और माइनॉरिटीज़ का है, वो उनका ही हक है। वो जिसके पास अभी गैर कानूनी तरीके से, गैर आईनी तरीके से है, वो लेके हम सब ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्यों से या जो भी अपर कास्ट अपने आप को समझते हैं उनसे लेके S C, S T, O B C और माइनॉरिटीज़ में बराबर का बांट देंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया महमूद साहब बात करने के लिए। अभी इस इंटरव्यू में फ़िलहाल इतना ही, लेकिन आगे पसमानदा जो मुस्लिम हैं, जो इनके इश्यूज़ हैं, उस पर बात करेंगे हम दूसरी कड़ी में। इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर हमारा जो ये प्रोग्राम है, हमारी मेहनत, हमारी कोशिश आपको पसंद आ रही है और अच्छी लग रही है और आप हमारी हौसला अफजाई करना चाहते हैं तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। दिल्ली से ekshaamtv के लिए मैं अब्दुल वाजिद चिश्ती निज़ामी।